हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल Chemical Technical में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कि DCS System होता है तो कैसे वर्क करता है, तो बेसिक नॉलेज जो भी होगा आप लोगों को हम शेयर करने वाले हैं। बेसिक नॉलेज थ्योरेटिकली जो भी रहेगा, आप लोगों को किस किस इक्विपमेंट कैसे सिग्नल वर्क करता है, कैसे कैसे DCS वर्क करता है, ठीक है। तो आप लोगों को इसमें बेसिक नॉलेज क्लियर होने वाली है, तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को बता दें, जैसा कि आप लोगों को DCS सीखने से, DCS के बारे में जानने से पहले डिसेंट्रलाइज और Centralize Control System क्या होता है वो आप लोगों को जानना सबसे मेन पॉइंट है, ठीक है। तो ये डी से डी सेंट्रलाइज सिस्टम का क्या सिस्टम होता है, जो पीएलसी रहता है, प्रोग्रामिंग सिस्टम रहता है, Programming Login System जो रहता है, इसमें आप लोगों का एक जो कि है जो भी है कैबिनेट रहता है, एक आप लोगों का सिस्टम रहता है जिससे सभी जो भी है पैनल सभी रहते हैं वो कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। एक सिस्टम से सभी कनेक्टेड रहते हैं, कंट्रोलर कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या रहता है कि अगर इसमें अगर ये सिस्टम फेल होता है तो पूरा हमारा प्रोसेस, पूरा plant का लॉसेस में जाएगा, ठीक है, पूरा लॉसेस में जाएगा। लेकिन जो हमारा DCS System में, डिसेंट्रलाइज सिस्टम में क्या होता है, इसका नाम ही है Distributed System, ठीक है। इसमें आप लोगों को क्या है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, एक सिस्टम है उसमें कंट्रोलर अलग-अलग कंट्रोलर्स लगे हुए हैं, ठीक है। अलग-अलग कंट्रोलर से अलग-अलग इक्विपमेंट जो भी हैं वो कनेक्टेड हैं, ठीक है, कनेक्टेड हैं। तो इसमें अगर एक इसमें से ये वाला फेल होता है तो दोनों ये हमारा वर्क करेगा, दोनों ये हमारे वर्क करते रहेंगे। इसमें एक ही पर क्या होगा, लॉसेस आएगा और दो हमारी जो भी रहेंगे वो सिस्टम चलता रहेगा। तो इससे यही फ़ायदा है क्योंकि पीएलसी और आप DCS में जो भी है डिफरेंस यही है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं जो कि आप लोगों को बताते हैं। अब DCS Structure जो भी रहता है वो कैसे कैसे वर्क करता है, उसमें क्या क्या रहता है, वो उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। सिग्नल किस कैसे वर्क करता है वो आपको बताएंगे, और सिग्नल का वीडियो हम एक अलग लेक्चर बनाएंगे, उसमें आप लोगों को कवर करेंगे, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख लीजिएगा, जैसे plant में जो कोई फील्ड है वहाँ का लेवल हमने वन रखा है, ठीक है, लेवल वन रखा है, जो कि इक्विपमेंट है, सेंसर हैं, जो भी सभी हैं, उसका लेवल वन है। जो मार्शलिंग कैबिनेट है उसका लेवल टू है, और जो कि इनलेट आउटलेट रैक है वो आप लोगों का क्या है, लेवल टू, ठीक है। ये वन है और ये जीरो, ये टू, ठीक है। तो इस प्रकार से, और आप लोग को लेवल थ्री रहेगा, वो level system operating engineering station जो भी रहेगा उसमें रहेगा, ठीक है। तो बात करते हैं इसमें आप लोगों को सिग्नल कैसे वर्क करता है। तो इसमें देखिएगा, जैसे हमने जैसे फील्ड से कोई कमांड आया है या फिर यहाँ सिस्टम से कमांड दिया, ठीक है। पहले हम फील्ड से बात करते हैं, टेम्परेचर हमको पता करना, टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है, ये सेंसर लगे हैं। तो ये सबसे पहले मार्शलिंग कैबिनेट जो भी रहता है जीरो से वन लेवल की तरफ आएगा। तो मार्शलिंग कैबिनेट जो कि जंक्शन बोर्ड उसमें लगे रहते हैं फील्ड में, वो जंक्शन बोर्ड में आप लोगों को क्या होगा, जाएगा, ठीक है। जंक्शन बोर्ड से आप लोगों का क्या होगा, आप लोगों का रैक बना रहता है, रैक में जाता है। रैक जो कि जंक्शन बोर्ड आप लोग रैक रहता है, इनलेट आउटलेट रैक रहता है, जिसमें वो पता चलता है कि आउटलेट का सिग्नल है कि इनलेट का सिग्नल है, ठीक है। तो डीसी जो भी plant से आने वाला जो सिग्नल रहता है वो इनलेट रहता है, और जो सिस्टम इंजीनियरिंग स्टेशन रहता है वो ऑपरेटिंग स्टेशन रहता है, वो जहाँ से अगर कमांड देते हैं तो वहाँ पर फील्ड में जाता है तो वो आउटलेट वाला सिग्नल रहता है। ये एक लेक्चर हम बनाएंगे वीडियो में, उसमें डिस्कशन कर देंगे, ठीक है, कर दिया कर देंगे तो आप लोग लेक्चर को प्लेलिस्ट में जा कर के वॉच कर लेना, ठीक है। इसमें आप लोगों को तो मार्शलिंग में आएगा, फिर उसमें इनलेट आउटलेट सिग्नल पता चला कि आउट इनलेट का सिग्नल है, ये DCS में भेजना है, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोगों को क्या है, सिस्टम कैबिनेट में जाता है, जो कि DCS का जो कि control room पैनल रहता है, जो कि सिस्टम पैनल पैनल रूम रहता है, उसमें जाता है। उसमें जाने के बाद फिर क्या होता है, यहाँ पर स्विच एक लगा रहता है, स्विच स्विच लगा रहता है, जिससे हमारे जो कि ऑपरेटिंग स्टेशन जो भी है सिस्टम कनेक्टेड रहते हैं, ठीक, कनेक्टेड रहते हैं, तो वो स्विच के द्वारा यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, मतलब बट जाता है और सिग्नल यहाँ पर पता लग जाता है, सिस्टम पर शो करने लगता है। तो इस प्रकार से जो भी है फील्ड में जो भी है वर्क होता है। आगे बात करते हैं जो कि है नेक्स्ट, आगे बात करेंगे और बेसिक से नॉलेज बात करेंगे। अब इसके माध्यम से DCS System समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। कोई भी आप लोगों को नया अपडेट करना है या कुछ भी करना है तो कैसे करेंगे, ठीक है, कैसे कैसे। तो आप लोग ये फील्ड वन मान लीजिए, ठीक है, फील्ड वन मान लीजिए, ये plant वन मान लीजिए, plant टू मान लीजिए, plant थ्री मान लीजिए, ठीक है, मतलब plant वन, plant टू और plant थ्री, ठीक। जैसे जैसे आप लोगों को देखिएगा, यहाँ से फील्ड से कोई भी कम फील्ड से क्या है सिग्नल जा रहा है तो वो कंट्रोल कंट्रोलर में जाएगा, जो कि DCS कंट्रोलर रूम रहता है, पैनल रहते हैं जैसे मैंने अभी बताया था, उसमें जाएगा। फिर उसमें जाने के बाद आप लोगों का यहाँ पर ये सिस्टम लगा रहता है, सिस्टम यहाँ पर स्विच लगे, स्विच लगा रहेगा, वो आपको इसमें जो कि है operating station one, operating station two, operating station three, operating station four, ठीक है, इसमें शो करने, स्क्रीन पर शो करने लगेगा, ठीक है। ये हमारा प्रिंटर्स है और ये हमारा हिस्टोरियस हिस्टोरियन है, हिस्टोरियन, इसका वर्क क्या होता है वो भी आप लोगों को बताएंगे। ऑप ओपीसी सर्वर क्या रहता है, ओपीसी सर्वर का क्या वर्क रहता है वो भी आप लोगों को, ये इंजीनियरिंग वर्क स्टेशन क्या है आप लोगों को इसमें बताएंगे, ठीक है।
तो आप लोगों को पता है कि इंजीनियरिंग वर्क स्टेशन जो भी है, जैसे हमें कोई भी फील्ड में हमने जैसे ये कंट्रोल बार ले लिया, ये नया इंस्टॉल किया है, नया लगाया है कंट्रोल में, ठीक है। तो ये हम क्या करेंगे, इंजीनियरिंग वर्क स्टेशन में जो कि बी एम जो पी एफ डी रहता है उसमें इंजीनियरिंग वर्क स्टेशन में इसको कनेक्शन दे के ऐड करना पड़ेगा वहाँ पर, ठीक है। तभी तो सिस्टम में शो करेगा कि ये कंट्रोल वाल्व है, ये वाला ये, ठीक है। तो इसमें बात करते हैं जो कि आप लोगों को स्टेशन में ये इंस्टॉल किया है, नया लगाया है, तो ये इंजीनियरिंग वर्क स्टेशन के अंतर्गत हम इसको इंस्टॉल करेंगे और सिस्टम में इंस्टॉल करेंगे, सिस्टम में भी डालेंगे, तो ये यहाँ पर शो करने लगेगा। इसका इंजीनियरिंग वर्क स्टेशन का ये, और ये आप लोगों को ये प्रिंटर जो भी प्रिंटर इसका क्या वर्क है, जैसे कि हमें कोई भी डाटा सेव करना है, जो डाटा प्रिंट करना है या कुछ भी करना है, तो इससे प्रिंटर के इसमें प्रिंट करके उसको यहाँ से प्रिंटर के थ्रू फोटोकॉपी निकाल सकते हैं। ये सिस्टम अलग अलग रहता है, ठीक है। और ओपीसी सर्वर रहता है, उसका वर्क क्या रहता है, जैसे कि आप लोगों की जी ये कन DCS कन जो कि कंट्रोलर लगे हैं, इसकी कम ये अलग अलग कंपनी के रहते हैं, तो ये अलग अलग बेस पे वर्क करते हैं, ठीक है। ये कंट्रोल वाल्व हो गया या ट्रांसमीटर्स हो गए, सभी अलग अलग कंपनी के रहते हैं। तो उसमें कम्युनिकेशन करने में क्या रहता है, कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है सही से। तो इसमें ओपीसी सर्वर का यही वर्क है कि इसको कम्युनिकेशन को अच्छे से वर्क कराना, ठीक है। तो ओपीसी का फुल फॉर्म रहता है ओपन प्रोटोकॉल कम्युनिकेशन सर्वर, ठीक है, ओपन प्रोटोकॉल कम्युनिकेशन सर्वर, ठीक है। तो ये उसके ज़रिए से, इस ओपीसी के ज़रिए से अच्छी तरह से फील्ड में और सिस्टम में कम्युनिकेशन फील्ड से सेम वाला पूरा प्रोसेस में कम्युनिकेशन अच्छे से होता रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं स्टोरी हिस्टोरियन। हिस्टोरियन का मतलब क्या है, ये आप लोगों का हिस्टोरियन है, इसका क्या वर्क है, इसमें क्या रहता है, जैसे कि हमारे आप लोगों को भी पता है जो कि हमारा पीसी रहता है, कंप्यूटर सिस्टम रहता है, उसमें मेमोरीज कम रहती है, मेमोरीज स्पेस कम रहता है, तो हमें कोई भी डाटा सेव करना है तो उसकी मेमोरीज फुल हो जाती है, और हमें इन कंपनी में के प्लांट में क्या रहता है, डाटा सेव करके रखना पड़ता है, एक एक साल तक पूरा डाटा सेव करके रखना पड़ता है, तो उसमें स्पेस कम रहता है कंप्यूटर सिस्टम में, पीसी में। तो हमें हिस्टोरियन की क्या है मदद से हम क्या है उस डाटा को उसमें सेव करके पूरे साल का रिकॉर्ड रख रखते हैं। इसका ये वर्क है। प्रिंटर का तो आप लोगों को पता ही है, फोटो स्टेट अगर कोई भी डॉक्यूमेंट्स फोटो कॉपी करना है या कुछ भी करना है, कोई बीएमआर बनाना है, कोई पीएफडी बनानी है, पीएनआईडी बनानी है, तो इस प्रकार से वो बनी रहती है, वो प्रिंटर लगा रहता है। तो इस प्रकार से बेसिक सा जो भी है DCS का सिस्टम मैंने आप लोगों को बताया। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को सिग्नल मिलेगा, सिग्नल कैसे वर्क करता है, वो आप लोगों को कितने प्रकार का सिग्नल होता है, टाइप्स ऑफ सिग्नल, वो भी आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। अब बात करते हैं अब बात करेंगे जो कि हमारा सब मॉडर्न DCS ऑफर जो भी है, कम, कितने प्रकार की कंपनियों का DCS System रहता है। तो आप लोगों का ए बी सी आठ सौ एक्स ए इस कंपनी का आप लोगों को देखने को, बड़ी बड़ी कंपनियां जो भी है DCS System को ऑपरेट करती हैं, चलाती हैं, मतलब बड़ी बड़ी कंपनियां, यूको गावा, ठीक है, हनीवेल, जो कि मैं अब ये वर्क कर रहा हूँ तो उस कंपनी में हनीवेल का जो कि मैंने देखा है, हनीवेल का एक्सपीरियंस जो भी है हनीवेल का लगा हुआ है, सभी सिस्टम हनीवेल का प्रोजेक्ट लगा था, उन्होंने हनीवेल की तरफ से लगा हुआ है, ठीक है, मैं जिस प्लांट में हूँ। और इमेरसन डेल्टा, ठीक है, ये वाला ये भी बहुत ही अच्छी बड़ी बड़ी कंपनियां यही प्रेफर करती हैं, ठीक है। ये इतनी कंपनी ये भी हैं, आप जो भी DCS System में ये कंपनी का वर्क करती हैं सिस्टम, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं और आप लोगों की जो भी है DCS System कहाँ कहाँ पर लगा रहता है, जो कि आप लोग केमिकल प्लांट में oil and gas, power plant और pulp and paper, agro chemical and fertiliser, refinery, आप लोगों की जितनी भी है रिफाइनरीज में भी आप लोगों को DCS System देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से DCS System आप लोगों को इन इन कंपनियों में देखने को मिलेगा। आपका यहीं पर लेक्चर समाप्त होता है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी नेक्स्ट अच्छे से टॉपिक के साथ। सिग्नल का टॉपिक बनाएंगे तो उसमें मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद। हमारे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। Okay, thanks watching. Full.